नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं dhaba style me bathua ki dal बनाएंगे दोस्तों। दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है तड़का। अगर आप तड़का इसका जान जाएंगे ना तो आप बहुत ही एकदम स्वादिष्ट बथुआ दाल बना सकते हैं दोस्तों। तो चलते हैं ये dhaba style bathua dal बनाने की तरफ। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक कुकर ले लिया हूँ और इसमें हम यहाँ पर एक कप तुअर दाल लेंगे। तुअर दाल लेने के बाद तुअर दाल को हम यहाँ पर दो से तीन बार पानी से, अच्छे पानी से धो लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर मैं धो लिया हूँ दाल को दोस्तों, ये देखिए। और धोने के बाद अब हम यहाँ पर कुकर में इस दाल को ऐड कर देंगे। तो ऐड करने के बाद अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पानी हम यहाँ पर एक कप दाल लिए थे और अब हमें यहाँ पर एक लीटर पानी ऐड करना है दोस्तों। तो पानी ऐड करने के बाद आधा चम्मच हम यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और इसी के साथ मैं यहाँ पर एक चम्मच नमक ऐड कर दूंगा। और इसके बाद हम कैप लगाकर तीन सीटी बजने तक इसको पका लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर बथुआ की तरफ आ गए हैं। तो मैंने यहाँ पर एक बंडल बाज़ार से बथुआ लिया हूँ दोस्तों और उसके बाद मैं यहाँ पर बथुआ के सॉफ्ट पार्ट कट कर लिया हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, एकदम सॉफ्ट यहाँ पर पार्ट बथुआ के मैंने यहाँ पर कर लिया हूँ। इसके बाद हम इस बथुआ को दो बार अच्छे पानी से धोकर और इसको बारीक चॉप कर लेंगे। और अब हम यहाँ पर अपनी दाल की तरफ आ जाते हैं। तो दाल हमारी यहाँ पर पक गई है दोस्तों और कैप को निकाल कर देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छे से हमारी दाल एकदम से गल गई है। ये देखिए, ये देखिए दाल दोस्तों एकदम से पक गई है। तो इसको हम रख देंगे साइड में और अब हम चलेंगे bathua dal dhaba style बनाने की तरफ। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई ले लिया हूँ और इसमें हम यहाँ पर ऐड करेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी दोस्तों सरसों का तेल से। और आधा चम्मच हम यहाँ पर जीरा और आधा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे और यहाँ पर दो प्याज बारीक चॉप करके ऐड कर देंगे। इसके बाद हम चम्मच की सहायता से पहले प्याज और लहसुन अदरक का पेस्ट को अच्छे से पका लेंगे। तो इस तरह हमें अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर दो हरी मिर्च लंबे स्लाइस में कट करके ऐड कर दिए हैं और इसके बाद हम चम्मच की सहायता से फिर से अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और दो मिनट तक इसको पकाएंगे दोस्तों। तो दो मिनट के बाद लहसुन अदरक का पेस्ट और प्याज अच्छे से पक गई है और अब बारी है यहाँ पर सूखे मसाले ऐड करने की। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और एक पिंच हम यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और मिक्स कर देंगे दोस्तों।
दोस्तों, हम यहाँ पर मिक्स करने के बाद देखते हैं कि हमारे यहाँ पर जो भी मसाला है ना, वो एकदम चटाकेदार दिखने लगा है। वो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर से हुआ है दोस्तों। तो इसके बाद हम यहाँ पर बथुआ लिए हैं दोस्तों चॉप करके, ये देखिए। तो चॉप करके हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद चम्मच की सहायता से मिक्स करेंगे। दोस्तों, आप ऐसे ही मिक्स करते रहिए और देखेंगे दो मिनट के बाद कि बथुआ बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। तो दो से तीन मिनट तक आपको ऐसे ही चला चला कर हमें बथुआ को पकाना है और देखेंगे कि हमारे यहाँ पर बथुआ बहुत ही अच्छे से पक गई है। तो बथुआ पकने के बाद अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे दाल, जो हम यहाँ पर साइड में रखे हुए थे। तो दाल को हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो ध्यानपूर्वक हम यहाँ पर दाल को ऐड कर दिए हैं और इसके बाद हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। दोस्तों, जब हम दाल को पकाए थे ना तो एक चम्मच नमक ऐड किए थे, तो इसलिए अब हम यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो ऐड करने के बाद अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद अब हमें इसे पाँच मिनट के लिए ढक करके पकाना है इस दाल को। तो दाल जब तक ये पकती है तब तक हम यहाँ पर तड़का तैयार करते हैं। दोस्तों, ये तड़का बहुत ही टेस्टी बनाएगा दोस्तों, dhaba style bathua dal. तो तड़का में हम यहाँ पर दो चम्मच सरसों का तेल ऐड कर देंगे और यहाँ पर लहसुन की कलियाँ को चॉप करके ऐड किया हूँ। इसके बाद हम अदरक को चॉप करके ऐड किया हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर एक पिंच हींग ऐड करेंगे और इसके बाद हम यहाँ पर एक पिंच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और इसके बाद आधा चम्मच हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर तीन लाल मिर्च ऐड कर देंगे और इसके बाद हम यहाँ पर इसको गर्म होने के लिए रख देंगे। और अब हम यहाँ पर आ जाते हैं दाल की तरफ। तो दाल बहुत ही अच्छे से दोस्तों ये पक गई है, ये देखिए। और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये देखिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया हमारे यहाँ पर bathua ki dal तैयार हो गई है, ये देखिए। और इस दाल को हम यहाँ पर एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ट्रांसफ़र करने के बाद अब हम यहाँ पर तड़का जो तैयार किए थे ना, वो तैयार हो गया है और ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए दोस्तों। बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आ रही है, एकदम dhaba style में bathua ki dal तैयार हो गई है। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ खाइए, बहुत ही बढ़िया लाजवाब दोस्तों हमारी ये bathua ki dal बनी हुई है dhaba style में। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आता है ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप नए आए हैं मेरे चैनल में तो भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ।